दूर किसी जंगल में पेड़ पर एक कालू कौवे का परिवार रहता था।
कालू जी, आज हमें मेरी माँ के यहाँ जाना है। कालू जी, आज तुम भी मेरी माँ के यहाँ चलोगे। कितने दिन हो गए हैं हम लोग मेरी माँ के यहाँ नहीं गए हैं, इसीलिए आज मेरी माँ ने हम तीनों को दावत पर बुलाया है। रानी, तुम्हें तो पता है ना, मैं तुम्हारी माँ के यहाँ नहीं जाता हूँ। मैं जब भी तुम्हारी माँ के यहाँ जाता हूँ, वे सारा काम मुझसे ही करवाती है। इसलिए रानी, मैं तुम्हारी माँ के यहाँ नहीं जाऊँगा। तुम और राजू अपनी माँ के यहाँ चले जाओ, मैं नहीं आने वाला हूँ। कालू जी, अगर तुम मेरी माँ के यहाँ नहीं गए तो मेरी माँ बहुत नाराज़ हो जाएगी, इसीलिए कालू जी तुम्हें तो मेरे साथ आना ही पड़ेगा। अच्छा ठीक है रानी, मैं तुम्हारी माँ के यहाँ चलता हूँ, लेकिन रानी एक बात याद रखना, अगर तुम्हारी माँ ने मुझसे ज़रा सा भी काम करवाया तो मैं वापस अपने घोंसले आ जाऊँगा। पर पापा, आज मैं नहीं जाऊँगा आप लोगों के साथ, क्योंकि आज मुझे नाव की सैर करनी है। आप लोगों ने कल मुझसे कहा था कि कल सुबह होते ही आप लोग मुझे नाव की सैर करने के लिए ले जाओगे। रानी, राजू ये बिल्कुल ठीक कह रहा है। हमने कल राजू से कहा था कि कल हम राजू को समुंदर ले जाएंगे और वहाँ पर उसको नाव की सैर भी कराएंगे। बेटा राजू, हम लोग किसी और दिन नाव की सैर करने के लिए चले जाएंगे, लेकिन आज तो मुझे मेरी माँ के यहाँ जाना ही पड़ेगा। ठीक है, अगर आप लोगों को जाना है तो चले जाओ, मैं अकेला नाव की सैर करने के लिए चला जाऊंगा। राजू, तुम अकेले कैसे जाओगे? हम तुम्हें अकेले नहीं जाने देंगे। तुम्हें पता है समुंदर में बहुत से मगरमच्छ होते हैं, अगर किसी ने तुम्हें खा लिया तो फिर क्या होगा? तो फिर ठीक है, आप दोनों भी मेरे साथ नाव की सैर करने के लिए चलो। रानी, ये राजू तो मान ही नहीं रहा है, ये तो जिद पे जिद कर रहा है कि इसको समुंदर में जाकर नाव की सैर करनी है। रानी, ऐसा करो कि तुम अपनी माँ के यहाँ जाओ और उससे कह दो कि हम लोग फिर किसी दिन तुम्हारी माँ के यहाँ जाएंगे। आज हम लोग राजू को लेकर समुंदर में नाव की सैर करने के लिए जाते हैं। नहीं कालू जी, आज तो हमें मेरी माँ के यहाँ ही जाना पड़ेगा, वरना मेरी माँ बहुत नाराज हो जाएगी। पर रानी, मैं क्या करूँ, ये राजू तो मानने को तैयार ही नहीं है। ये तो तुम्हारी माँ के यहाँ नहीं जाएगा, इसको तो नाव की ही सैर करनी है।
वे ऐसे बातें कर रहे होते हैं कि वहां पर बबलू कौवा आ जाता है।
अरे कालू कौवे, क्या हुआ? तुम लोग क्या बातें कर रहे हो, जरा मुझे भी तो बताओ। क्या बताऊं बबलू कौवे, ये रानी कह रही है कि इसको अपनी माँ के यहाँ जाना है और ये हमें भी अपने साथ ले जाना चाहती है, लेकिन मेरा राजू कह रहा है कि इसको समुंदर में जाकर नाव की सैर करनी है। अब बबलू कौवे तुम ही बताओ कि ये बेचारा कालू करे तो क्या करे।
अच्छा कालू, ये बात है, इस मसले का एक हल है मेरे पास कालू कौवे। अच्छा, इस मसले का क्या हल है तुम्हारे पास, जरा मुझे भी तो बताओ। कालू कौवे, तुम रानी की माँ के यहाँ चले जाओ और मैं राजू कौवे को लेकर नाव की सैर करने के लिए ले जाता हूँ। ठीक है बबलू कौवे, मैं रानी की माँ के यहाँ चला जाता हूँ और तुम मेरे राजू कौवे को समुंदर में नाव की सैर करने के लिए ले जाओ।
फिर बबलू कौवा राजू कौवे को लेकर समुंदर की सैर करने के लिए चला जाता है।
चलो रानी, तुम्हारी माँ के यहाँ चलते हैं, अगर थोड़ी सी भी देर हो गई ना तो तुम्हारी माँ नाराज हो जाएगी।
और वे कालू कौवा और रानी कौवी भी अपनी माँ के यहाँ चले जाते हैं।
राजू कौवे, वे देखो सामने नाव है, चलो हम लोग जाकर उस नाव में बैठ जाते हैं और फिर पूरे समुंदर की सैर करेंगे। हाँ बबलू अंकल, आप बहुत अच्छे हो, चलो हम लोग जाकर नाव में बैठते हैं और पूरे समुंदर की सैर करते हैं।
फिर बबलू कौवा और राजू कौवा नाव में बैठकर पूरे समुंदर की सैर कर रहे होते हैं।
बबलू अंकल, कितना अच्छा लग रहा है ये सब कुछ, कितना बड़ा समुंदर है, मेरा बस चले तो मैं इस पानी में कूद जाऊं। राजू कौवे, तुम बिल्कुल भी इस पानी में मत कूदना, तुम अगर इस पानी में कूद गए तो तुम इस पानी में डूबकर मर जाओगे और मैं फिर कालू कौवे को क्या जवाब दूंगा। बबलू अंकल, मैं तो मजाक कर रहा था, मैं भला इस पानी में क्यों कूदूंगा।
फिर बबलू कौवा और राजू कौवा पूरे समुंदर की सैर कर रहे होते हैं कि अचानक हवाएं चलने लगती हैं और वह नाव एक तरफ से उड़ जाती है, जिसकी वजह से वह राजू कौवा उस पानी में गिर जाता है।
अरे ये क्या हो गया, राजू कौवा तो समुंदर में गिर गया है। अगर यहाँ पर कोई मगरमच्छ आ गया और राजू कौवे को खा गया तो मैं कालू कौवे को जाकर क्या जवाब दूंगा।
मगरमच्छ का नाम लेते ही वहां पर एक बड़ा सा मगरमच्छ आ जाता है और वह राजू कौवे को झट से खा जाता है।
अरे रे, ये क्या हो गया है, इस बड़े से मगरमच्छ ने तो राजू कौवे को खा लिया है। अब मैं कालू कौवे को जाकर क्या जवाब दूंगा। अरे मैं यहाँ से भाग जाता हूँ, वरना ये मगरमच्छ मुझ पर भी हमला कर देगा और मुझे भी खा जाएगा।
फिर वे बबलू कौवा फौरन वहां से भाग जाता है।
अरे ये क्या हो गया है, अब मैं कालू कौवे को जाकर क्या जवाब दूंगा। अगर कालू कौवे को ये बात पता चल गई तो वह कालू कौवा तो मुझे मार ही डालेगा।
फिर बबलू कौवा सोच में पड़ जाता है कि अब वे क्या करे।
अरे हाँ, मैं अपना ये इल्ज़ाम मीनू चिड़िया के ऊपर डाल देता हूँ। वैसे भी मीनू चिड़िया और कालू कौवे की कभी भी नहीं बनती है। अगर मैंने कालू कौवे को जाकर कहा कि ये सब कुछ उस मीनू चिड़िया ने करा है, तो कालू कौवा ये सच समझ बैठेगा और वह मीनू चिड़िया से अपना बदला ले लेगा और फिर मैं बच जाऊंगा।
फिर बबलू कौवा मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया, आज वातावरण कितना अच्छा हो रहा है, इसलिए मैं नाव में बैठकर पूरे समुंदर की सैर करने जा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम भी मेरे साथ चलो। क्या बिला वजह अपने घोंसले में बैठी रहती हो, कभी घूमने भी जाया करो। चलो मीनू चिड़िया मेरे साथ चलो।
बबलू कौवे, मैं कब से सोच रही थी कि कब मैं नाव में बैठकर पूरे समुंदर की सैर करूंगी। चलो आज तुम्हारे साथ नाव में बैठकर पूरे समुंदर की सैर कर ही लेती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया और बबलू कौवा नाव की सैर करने के लिए चले जाते हैं।
बबलू कौवे, क्या हुआ? तुम नाव में क्यों नहीं बैठ रहे हो? क्या तुम्हें समुंदर की सैर नहीं करनी है?
मीनू चिड़िया, मुझे तो इस पूरे समुंदर की सैर करनी थी, लेकिन मुझे अभी याद आया कि आज मेरे मामा जी ने अपने घोंसले में मेरी दावत रखी है, इसीलिए मीनू चिड़िया तुम अकेले इस समुंदर की सैर करो, मैं चलता हूँ।
चलो अब यहाँ तक आ ही गई हूँ तो इस नाव में बैठकर पूरे समुंदर की सैर कर ही लेती हूँ।
फिर बबलू कौवा वहाँ से चला जाता है और मीनू चिड़िया उस नाव में बैठकर पूरे समुंदर की सैर करने लगती है। फिर बबलू कौवा फौरन तोते के पास जाता है और तोते से कहता है,
मिट्टू तोते, अभी मीनू चिड़िया ने थोड़ी देर पहले ऐसा कांड किया है जो मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता हूँ। मुझे बताने में भी शर्म आ रही है।
अरे बबलू कौवे, मीनू चिड़िया ने ऐसा क्या कर दिया है जो तुम्हें बताने में शर्म आ रही है? जरा मुझे भी तो बताओ।
मिट्टू तोते, मैंने देखा कि कालू कौवे के बेटे राजू कौवे को मीनू चिड़िया एक नाव में बिठाकर ले जा रही थी और फिर मीनू चिड़िया ने राजू कौवे को समुंदर में धक्का दे दिया और राजू कौवा समुंदर में ही गिर गया और फिर वहां पर एक बड़ा सा मगरमच्छ आ गया और वह राजू कौवे को झट से खा गया।
बबलू कौवे, ये तुम क्या कह रहे हो? ऐसा नहीं हो सकता है। मीनू चिड़िया तो बहुत अच्छी है, वह ऐसा नहीं कर सकती है।
और तुम्हें यकीन नहीं होता है मिट्टू तोते, तो तुम मेरे साथ समुंदर की तरफ चलो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। मीनू चिड़िया अभी भी नाव में बैठी होगी।
फिर बबलू कौवा और मिट्ठू तोता समुंदर की तरफ चले जाते हैं।
ये देखो मिट्टू तोते, मीनू चिड़िया कैसे मजे से नाव की सैर कर रही है। इसको बिल्कुल भी शर्म नहीं है कि इसने राजू कौवे को उस मगरमच्छ को खिला दिया है और अब कालू कौवा इसके साथ क्या करेगा।
अरे ये बिल्कुल भी ठीक नहीं किया है मीनू चिड़िया ने। मैं अभी जाकर कालू कौवे को ये सब कुछ बता देता हूँ ताकि कालू कौवा इस मीनू चिड़िया की अच्छे से खबर ले लें। फिर बबलू कौवा और मिट्टू तोता कालू कौवे के पास चले जाते हैं।
अरे बबलू कौवे, तुम समुंदर से वापस आ गए। अरे हम लोग भी अभी थोड़ी देर पहले ही आए हैं। अरे बबलू कौवे, मेरा राजू कौवा कहाँ है?
फिर मिट्टू तोता वे सारी बातें उस कालू कौवे को बताता है।
क्या? अरे ये मीनू चिड़िया ने क्या किया? इसने मेरे राजू कौवे को उस मगरमच्छ के हवाले क्यों कर दिया? मैं इस मीनू चिड़िया को नहीं छोड़ूँगी।
हाँ, इस बार मैं भी इस मीनू चिड़िया को नहीं छोड़ूँगा। इसको ऐसा सबक सिखाऊँगा कि ये याद रखेगी।
फिर रात हो जाती है।
रानी, मेरे दिमाग में एक उपाय आया है उस मीनू चिड़िया को सबक सिखाने का। देखो रानी, जैसे उस मीनू चिड़िया ने हमारे राजू कौवे को मारा है, हम भी इसी तरह उस मीनू चिड़िया के मानो चिड़िया को मार देंगे। देखो रानी, कल सुबह जैसे ही मीनू चिड़िया भोजन की तलाश में जाएगी, वैसे ही हम लोग उसके घोंसले में जाएंगे। उस मीनू चिड़िया के मानो चिड़े को हम उसी समुंदर में ले जाएंगे और उसे उस समुंदर में फेंक देंगे।
कालू कौवे और रानी कौवी ने पूरा प्लान बना लिया होता है कि कल सुबह होते ही वे लोग मानो चिड़े को ले जाकर उस समुंदर में फेंक देंगे। फिर सुबह हो जाती है। मीनू चिड़िया भोजन की तलाश में चली जाती है। मीनू चिड़िया के जाते ही वहां पर रानी कौवी और कालू कौवा आ जाते हैं। कालू कौवा मानो चिड़े को लेकर उस बबलू कौवे के पास चला जाता है।
कल तो मैं मारा ही जाता, अगर कालू कौवे को पता चल जाता कि कल मेरी वजह से उस राजू कौवे की मौत हुई है, तो वह कालू कौवा तो मुझे कभी भी नहीं छोड़ता। चलो जो हुआ अच्छा हुआ, मेरी तो जान बच गई है, लेकिन वे कालू कौवा ऐसे हार मानने वाला नहीं है। वह मीनू चिड़िया से अपना बदला लेकर ही रहेगा।
ये सारी बातें दूसरे पेड़ पर बैठे कालू कौवा और रानी कौवी सुन रहे होते हैं।
रानी, हमारे राजू कौवे को उस मीनू चिड़िया ने नहीं बल्कि इस बबलू कौवे ने मारा है। देखा अभी ये बबलू कौवा क्या कह रहा था।
चलो कालू जी, इस बबलू कौवे ने जो हमारे साथ किया है हम उसे उसकी सजा देते हैं।
फिर कालू कौवा और रानी कौवी बबलू कौवे के पास आते हैं।
बबलू कौवे, चलो हमें उस समुंदर में ले चलो जहां हमारे राजू कौवे को उस मगरमच्छ ने खा लिया था। हम इस मानव चिड़े को भी उस मगरमच्छ को जाकर खिला देंगे। इस तरह हमारा बदला पूरा हो जाएगा।
फिर कालू कौवा, बबलू कौवा और रानी कौवी उस समुंदर की तरफ चले जाते हैं। फिर वे चारों एक नाव में बैठकर समुंदर में चले जाते हैं।
अरे बबलू कौवे, जरा नाव के ऊपर खड़े होकर देखो कि आसपास कोई मगरमच्छ दिख रहा है। अगर आसपास कोई मगरमच्छ दिख रहा है तो मुझे बताओ, ताकि मैं ये मानव चिड़ा उस मगरमच्छ के हवाले कर दूं।
फिर बबलू कौवा नाव के ऊपर खड़ा हो जाता है और आसपास मगरमच्छ को देखने लगता है। इतने में वे कालू कौवा उस बबलू कौवे को नाव से धक्का दे देता है और वे बबलू कौवा समुंदर में गिर जाता है।
रानी, अगर ये बबलू कौवा आकर हमें सच सच बता देता कि इसने हमारे राजू कौवे को उस मगरमच्छ को खिला दिया है तो शायद मैं इस बबलू कौवे को माफ कर देता, लेकिन इस बबलू कौवे ने मुझसे झूठ बोला था, जब ही मैंने इसको ये सजा दी है।
फिर इस तरह इस बबलू कौवे को अपने झूठ बोलने की सज़ा मिल जाती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि झूठ बोलना एक बहुत बुरी आदत है। एक पक्षीपुर नामक जंगल में एक चील एक पिंजरे में कैद होती है। वे चील अब उस पिंजरे में बहुत ही ज़्यादा निढाल हो चुकी थी, क्योंकि वे चील काफ़ी दिनों से उसी पिंजरे में भूखी प्यासी थी। उस चील को उस पिंजरे से बाहर निकालने वाला आखिर कोई भी ना था। वे चील अब बहुत ही ज़्यादा परेशान आ चुकी थी।
इस पिंजरे में भूखी प्यासी मेरा तो दम ही घुट रहा है। अगर मैं कुछ दिन इस पिंजरे में और भूखी प्यासी रही तो मैं तो मर ही जाऊंगी। मुझे कुछ तो करना ही पड़ेगा जिससे मैं इस पिंजरे से बाहर निकल जाऊं।
फिर वे चील जोर जोर से चीख कर उस जंगल के पक्षियों को बुलाने लगती है।
कोई तो मेरी मदद करो, मैं बहुत भूखी प्यासी हूँ। अगर मैं कुछ दिन यहाँ पर और रही तो मैं मर जाऊंगी। कोई पक्षी यहाँ पर आए और इस पिंजरे का दरवाजा खोल दे। मैं उस पक्षी को कुछ भी नहीं करूंगी और सीधा इस जंगल से हमेशा हमेशा के लिए चली जाऊंगी। बस एक बार मुझे इस पिंजरे से बाहर निकाल दे कोई।
वे चील जंगल के पक्षियों को खूब आवाज़ दे दे कर बुलाती है, लेकिन उस जंगल का कोई भी पक्षी उस चील की मदद को नहीं आता।
लगता है इसी पिंजरे में मेरी मृत्यु हो जाएगी। कोई भी पक्षी मुझे अब इस पिंजरे से बाहर नहीं निकालेगा। अब मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ।
आहा कालू जी, कितना स्वादिष्ट भोजन है ये। मैं तो इस भोजन को खा ही जा रही हूँ, लेकिन मेरा पेट है कि भर ही नहीं रहा। आखिर कालू जी, तुम ये भोजन किस पक्षी का चुरा कर लाए हो? सुबह ही सुबह उस पक्षी का तो बैंड बज गया होगा।
रानी, मैं ये भोजन मीनू चिड़िया के पास से चुरा कर लाया हूँ। मीनू चिड़िया सो रही थी तो मैं चुपके से उसका ये भोजन चुरा कर ले आया हूँ।
कालू जी, आओ तुम भी तो ये खाओ ना भोजन। क्या सिर्फ मुझे खाते हुए देख रहे हो? आ जाओ, तुम भी ये भोजन खा लो।
नहीं रानी, तुम ही खाओ ये भोजन। जब मैं तुम्हारे लिए भोजन जमा करने जा रहा था तो मुझे रास्ते में ढेर सारे सरसों के बीज मिले थे, मैंने उन्हीं को खाकर अपना पेट भर लिया है।
इस जंगल में चोरियां कितनी बढ़ गई हैं। रात को मैंने अपना भोजन यहीं पर रखा था, सोचा था कि सुबह होते ही खा लूंगी। पता नहीं कौन सा पक्षी मेरा भोजन चुरा कर ले गया है। चलो कोई बात नहीं, अभी जाकर अपने लिए कोई दूसरा भोजन ढूंढ लेती हूँ और फिर उसको खाकर मैं अपना पेट भर लूंगी।
फिर मीनू चिड़िया भोजन की तलाश में वहां से चली जाती है।
कितनी भूख लग रही है मुझे, लेकिन कोई पक्षी मुझे इस पिंजरे से बाहर निकालने नहीं आ रहा है। अब मैं क्या करूँगी? मुझे तो बहुत जोरों से भूख लग रही है।
चील इतना कहती ही है कि वे चील देखती है कि सामने से मीनू चिड़िया जा रही होती है। चील मीनू चिड़िया से कहती है,
चिड़िया चिड़िया मेरी मदद करो, मैं बहुत परेशान आ चुकी हूँ, मुझे इस पिंजरे से बाहर निकालो। अगर तुमने मुझे इस पिंजरे से बाहर नहीं निकाला तो मेरी यहीं पर ही मृत्यु हो जाएगी।
मीनू चिड़िया उस चील की बात सुनकर उस चील के पास आती है।
चिड़िया, मुझे इस पिंजरे से बाहर निकाल दो, कितने दिनों से मैं इसी पिंजरे में कैद हूँ, अब तो मुझे इस पिंजरे से तुम बाहर निकाल दो।
परंतु चील बहन, अगर मैंने आपको इस पिंजरे से बाहर निकाल दिया तो आप मुझे मारकर खा जाओगी। मैं आपको इस पिंजरे से बाहर क्यों निकालूं?
चिड़िया, मैं तुम्हें नहीं खाऊंगी, बस तुम मुझे इस पिंजरे से बाहर निकाल दो, फिर मैं हमेशा हमेशा के लिए इस जंगल को छोड़कर चली जाऊंगी और फिर दोबारा कभी भी इस जंगल में वापस नहीं आऊंगी।
परंतु चील बहन, मैं आप पर ऐसे ही कैसे भरोसा कर लूं? अगर आप पिंजरे से बाहर आकर अपनी इस बात से मुकर गईं तो मैं तो अपनी जान से हाथ धो बैठूंगी ना।
चिड़िया, मैं तुम्हें वचन देती हूँ कि मैं इस पिंजरे के बाहर आकर तुम्हें नहीं खाऊंगी और हमेशा हमेशा के लिए इस जंगल को छोड़कर चली जाऊंगी। कहते हैं ना, जान जाए लेकिन वचन न जाए। मेरा भी इसी तरह है चिड़िया, मेरी जान चली जाएगी लेकिन मेरा वचन कभी नहीं टूटेगा।
मीनू चिड़िया उस चील की बात सुनकर उस चील को इस पिंजरे से बाहर निकालने का फैसला कर लेती है। फिर मीनू चिड़िया उस पिंजरे का दरवाजा खोल देती है और वे चील उस पिंजरे से बाहर आ जाती है।
चिड़िया, कितनी जोरों से भूख लग रही है, चलो अब तुम ही मेरे सामने हो तो तुम्हें ही मारकर मैं अपना पेट भर लेती हूँ।
चील बहन, आपने कहा था जान जाए लेकिन वचन न जाए, और अब आप खुद ही अपना वचन तोड़ रही हो।
चिड़िया, वो वचन तो मैंने इसलिए खाया था कि तुम मुझे इस पिंजरे से बाहर निकाल दो,
और तुमने बेवकूफ़ी कर कर मुझे इस पिंजरे से बाहर निकाल दिया। अब तो मैं तुम्हें मार कर खा जाऊंगी। अब तो मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा है कि मैं यहाँ से फौरन भाग जाती हूँ।
इतना कहकर वे मीनू चिड़िया वहां से उड़ जाती है और वे चील भी मीनू चिड़िया के पीछे पीछे जाने लगती है। मीनू चिड़िया आगे आगे और मीनू चिड़िया के बिल्कुल ही पीछे वे चील, वे दोनों इतनी तेज रफ्तार में उड़ रही होती हैं कि जैसे कोई तेज रफ्तार में विमान जा रहा हो। फिर कुछ देर भागा दौड़ी के बाद मीनू चिड़िया जैसे कैसे अपनी जान बचाकर अपने घोंसले में आ जाती है और अपने घोंसले में चैन की सांस लेती है।
ना जाने जैसे कैसे मैं उस चील से अपनी जान बचाकर आ गई हूँ, लेकिन अब वे चील उस पिंजरे से बाहर आ चुकी है। अब ना जाने वे चील जंगल के कितने पक्षियों का शिकार करेगी। सब मेरी बेवकूफ़ी की वजह से हुआ है। अगर मैं उस चील को उस पिंजरे से बाहर नहीं निकालती तो आज ये सब कुछ ना होता। अब मुझे जल्दी सभी पक्षियों को जमा कर कर ये बात उन सभी पक्षियों को बतानी पड़ेगी।
कुछ देर के बाद मीनू चिड़िया जंगल के काफी पक्षियों को जमा कर लेती है।
पक्षियों, हमारे जंगल के पिंजरे में एक चील कैद थी, लेकिन अब वह चील आजाद हो चुकी है।
मीनू चिड़िया, हमने उस चील को कितनी मुश्किलों से उस पिंजरे में कैद किया था, तो फिर वह चील उस पिंजरे से बाहर कैसे निकल गई?
फिर मीनू चिड़िया उन सभी पक्षियों को सारी बात विस्तार से बताने लगती है।
मीनू चिड़िया, ये तुमने क्या कर दिया? तुम तो बहुत बुद्धिमान थी और आज तुमने ये बेवकूफ़ी कैसे कर दी? पक्षियों, तुम सबको तो पता है ना कि मैं किसी की भी परेशानी नहीं देख सकती हूँ। बस वे चील भी बहुत ही ज्यादा परेशान थी, जिसकी वजह से मैंने उस चील को उस पिंजरे से आजाद कर दिया।
मीनू चिड़िया, अब तो वे चील हम सभी पक्षियों को मारकर खा जाएगी। मीनू चिड़िया, अब हमारा क्या होगा? मीनू चिड़िया, तुम बोलो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। अरे नन्हे चूहे, तुम हमारी क्या मदद करोगे? तुम तो खुद ही इतने छोटे हो, तुम अपनी ही मदद कर सकते हो, हमारी क्या करोगे?
कौवे भैया, आप नन्हे चूहे को बोलने दीजिए। नन्हे चूहे, आप बोलिए, आप हमारी क्या मदद कर सकते हैं?
मीनू चिड़िया, तुम मुझे उस चील के पास लेकर चलो, फिर देखना मैं उस चील को कैसे मजा चखाता हूँ।
नन्हे चूहे, अगर मैं तुम्हें उस चील के पास लेकर जाऊंगी तो वे चील तुम्हें और मुझे मारकर खा जाएगी।
मीनू चिड़िया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, तुम मुझ पर भरोसा रखो और मुझे उस चील के पास ले चलो।
ठीक है नन्हे चूहे, मैं तुम पर भरोसा करके तुम्हें उस चील के पास ले जाती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया उस चूहे को लेकर उस चील के पास आ जाती है।
चिड़िया, आज सुबह तो तुम मुझसे बचकर निकल गई थी, लेकिन अब तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी। तुम्हें और इस नन्हे चूहे को मारकर खा जाऊँगी।
चील बहन, तुम तो उस पिंजरे में बंद थी ना, तो फिर तुम उस पिंजरे से बाहर कैसे आई?
नन्हे चूहे, इस चिड़िया ने ही मुझे उस पिंजरे से आज़ाद किया है।
चील बहन, मेरे तो समझ में नहीं आ रही कि इस चिड़िया ने तुम्हें उस पिंजरे से कैसे आज़ाद किया।
बेवकूफ़ चूहे, मैं तुम्हें सब कुछ विस्तार से बताती हूँ।
फिर वे चील उस चूहे को सारी बात विस्तार से बताने लगती है।
चील बहन, मेरे तो अभी भी समझ में नहीं आई कि तुम क्या कह रही हो।
अरे बेवकूफ़ चूहे, मैं तुम्हें कैसे समझाऊं? उफ।
एक काम करो चील बहन, आप मुझे उस पिंजरे के पास ले चलो और वहीं पर जाकर आप मुझे अच्छे से समझाओ।
हाँ चूहे, ये ठीक रहेगा, चलो उस पिंजरे के पास चलते हैं।
फिर वे चील, मीनू चिड़िया और वे नन्हा चूहा उस पिंजरे के पास आ जाते हैं।
देखो नन्हे चूहे, पहले मैं इस पिंजरे के अंदर जाती हूँ, फिर तुम इस पिंजरे का दरवाज़ा बाहर से बंद कर देना। पिंजरे के अंदर जाने के बाद मैं तुम्हें समझाऊँगी कि इस चिड़िया ने मुझे इस पिंजरे से बाहर कैसे निकाला।
फिर वे चील उस पिंजरे के अंदर चली जाती है और वे नन्हा चूहा उस पिंजरे का दरवाज़ा बंद कर देता है।
देखो नन्हे चूहे, मैं इस तरह इस पिंजरे में थी। उसके बाद मैंने इस चिड़िया को एक झूठा वचन दिया और ये चिड़िया मेरी बातों में आ गई और इसने मुझे इस पिंजरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकाल दिया। चलो चूहे, अब इस पिंजरे का दरवाज़ा खोलो और फिर मैं तुम्हें इस पिंजरे से बाहर आकर दिखाऊँगी।
लो मीनू चिड़िया, तुम्हारा काम हो गया। मैंने इस चील को इसी के पिंजरे में कैद कर दिया।
अरे वाह नन्हे चूहे, तुमने तो इस चील को दोबारा से इसी के पिंजरे में कैद कर दिया है। तुम तो बहुत होशियार निकले।
इस तरह वे चील दोबारा से उसी पिंजरे में हमेशा हमेशा के लिए कैद हो जाती है। पक्षियों ने चूहे को छोटा और कमज़ोर समझा, लेकिन चूहे ने अपनी हिम्मत और बुद्धि से उस चील को सबक सिखाया। इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमें किसी भी पक्षी को छोटा बड़ा नहीं समझना चाहिए।